Hello and welcome to the studio trader system. आज के दिन हम आपसे डिस्कस करेंगे। एक्चुअली ये हमारी मास्टर कैंडल को रिप्रेजेंट करता है। ऐसी कैंडल होगी जिसके अंदर कुछ ग्रुप ऑफ कैंडल्स फॉर्म होती हैं और उसके ब्रेकआउट पर कैसे हम मॉर्निंग की रेंजेस के थ्रू ट्रेड एग्जीक्यूट कर पाएंगे। इसमें हमारा स्टॉप लॉस क्या रहेगा, टारगेट क्या रहेगा, एंट्री पॉइंट क्या रहेगी और किस तरह से एनालिसिस करेंगे इस पूरी फॉर्मेशन की, इसके ऊपर आज के वीडियो में हम लोग डिस्कशन करेंगे। वीडियो अगर अच्छा लगता है तो उसको लाइक कीजिएगा, कॉमेंट कीजिएगा। चैनल पर अगर आप पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने फ्रेंड सर्कल में इसे शेयर करने की कोशिश कीजिएगा। बढ़ते हैं आगे। शुरुआत में जब हम इन सिस्टम्स की प्रैक्टिस कर रहे थे तो आज जो सिस्टम हम आपको बता रहे हैं इसका जनरली यूज़ करते थे हम स्कैल्पिंग। स्कैल्पिंग में अक्सर आपने देखा होगा कि एक या दो कैंडल के थ्रू सिर्फ एक छोटी सी कोई एक ऐसी कैंडल बन गई या फिर दो कैंडल्स ऐसी बन गई, मैक्सिमम दो या तीन कैंडल्स में सारा प्रॉफिट लेकर के बाहर निकल जाने का ये एक, ये एक ट्रेडिशन है। मार्केट में आओगे तो काफ़ी समय से ये सब यूज़ किया जाता है। तो इस तरह से स्कैल्पिंग होती थी। स्कैल्पिंग इन द सेंस कि बस एंट्री ली, दो तीन पॉइंट ली, बाहर निकल गए। लॉस भी कुछ बहुत बड़ा, जितना आपका प्रॉफिट है उतना ही लॉस। जैसे मार्केट हमने देखा कि हमारी अपोजिट डायरेक्शन में जा रही, वैसे ही तुरंत हम यहाँ से कट ली। अब जब हम लोग करने बैठते थे तो स्कैल्पिंग का मतलब फिर अब एक या दो कैंडल नहीं, थोड़ा थोड़ा बहुत तो मूवमेंट हो जिसमें वेट करें। बेशक हम स्कैल्पिंग कर रहे हैं बट क्यों ना एक बड़ा मूव ले लिया जाए। स्कैल्पिंग के फील्ड में थोड़ा सा बड़ा मूव हम लोग ले सकते हैं, तो ये हंड्रेड परसेंट पॉसिबल है। हंड्रेड परसेंट कहना गलत होगा, लेकिन बहुत हद तक पॉसिबल, एट्टी टू नाइन्टी परसेंट ये possible. Probabilities are very high कि आप एक अच्छा खासा एक डिसेंट सा प्रॉफिट लेकर के मार्केट से बाहर निकल जाओ। पब्लिक TELEGRAM CHANNEL पर हमने एक स्टॉक शेयर किया था लास्ट फ्राइडे को, बर्जर पेंट। बर्जर पेंट को जब आप देखोगे तो मास्टर कैंडल सिस्टम के अकॉर्डिंग ही हमने उस स्टॉक को ट्रेड करने के लिए दिया था। उसमें एक एक चीज़ हम लिख करके शेयर कर रहे थे कि कहाँ पर वो रेजिस्टेंस ले सकता है, हमें इसके अंदर बाइंग देखनी है, सेलिंग देखनी है। जनरली हम ग्रुप में शेयर किया करते हैं। तो अगर आप लोग चाहो तो TELEGRAM CHANNEL ज्वाइन कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। अब अपने सिस्टम को जल्दी से समझ लेते हैं क्योंकि बहुत हार्ड नहीं है, कुछ बहुत बड़ा नहीं है, सिर्फ समझने भर की देर है। अब यहाँ पर देखिए कुछ चीज़ें हमने लिखी हैं, जैसे कि ये तो हमारी मास्टर कैंडल बन गई। मास्टर कैंडल कौन सी? ये जो बड़ी सी कैंडल हमारे लिए रेंज फॉर्म करेगी। मॉर्निंग में जो नाइन फिफ्टीन की कैंडल बनती है ये हमारी नाइन फिफ्टीन की ही कैंडल होगी। हम दिन में किसी भी ऐसी कैंडल को नहीं ले सकते जिसके अंदर चार या पाँच कैंडल्स फॉर्म हुई हो। हमें दिन की सबसे पहली ही कैंडल चाहिए जिसके अंदर चार से पाँच कैंडल फॉर्म हो रही हैं। चार से ज़्यादा कैंडल चाहिए, दो तीन कैंडल नहीं चलेगी। चार से ज़्यादा कैंडल अगर नाइन फिफ्टीन की रेंज के अंदर फॉर्म हो रही हैं और अगर उसके अंदर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो रहे हैं, हम इसे as a master candle consider कर लेंगे। जैसे कि हमने यहाँ पर लिखा हुआ है, we need more than four candles in this range without break. Without breakout से हमारा मतलब ये है कि जैसे कि मेरा ये एक हाई और ये एक लो बन गया, प्राइस ब्रेकआउट नहीं दे रहा है बट प्राइस ने अप में जाते हुए यहाँ से एक विक बना दी, तब हम इस रेंज को कंसीडर नहीं करेंगे बिकॉज ये मेरे लिए इनवैलिड हो चुकी, बिकॉज यहाँ से प्राइस ने अप साइड के जितने भी ऑर्डर्स थे इन्हें फिलअप कर दिया है, हम इसे कंसीडर नहीं करें। विदाउट ब्रेकआउट हमें रेंजेस चाहिए होंगे। कंपलसरी है कि प्राइस हमारी नाइन फिफ्टीन की रेंज के बाहर निकल के ट्रेड ना किया हुआ हो, चार से पाँच कैंडल हमारी इस रेंज के अंदर ही रहे। Now the system is ready. अगर इतनी सी चीज़ बन गई कि नाइन फिफ्टीन के कैंडल के अंदर ये सारी कैंडल्स फॉर्म हो जा रही हैं, now the system is ready. Candle colour कोई मैटर नहीं करता कि रेड है, ग्रीन है, बुलिश कैंडल, बेरिश कैंडल, कुछ मैटर नहीं करता। फर्स्ट कैंडल आपकी ग्रीन भी हो सकती है, फर्स्ट कैंडल रेड भी हो सकती है, इसके बाद में बनी हुई कैंडल रेड ग्रीन कुछ भी हो सकता है। बस ये जो प्राइस एक्शन है, जो स्ट्रक्चर बन रहा है, ये मैटर करे। इसके बाद में वी नीड वॉल्यूम ब्रेकआउट। अब इसको थोड़ा समझिएगा कि वॉल्यूम ब्रेकआउट से हमारा मतलब क्या है। अब जस्ट इमेजिन कि हमारे पास ये कैंडल्स बन गई, इतनी कैंडल्स फॉर्म हो गई, कितनी है, 1 2 3 4, ये 5 कैंडल बन रही हैं। 915 की अक्सर आप देखोगे वॉल्यूम ज़्यादा होती है, जनरली इन जनरल आप 915 की वॉल्यूम ज़्यादा देखोगे। तो जब हम ये बोलते हैं कि वॉल्यूम के ब्रेकआउट हमें चाहिए, तो इसका ये मतलब नहीं कि नाइन फिफ्टीन सी, अ, 915 की कैंडल में जितनी वॉल्यूम आई है हमें उससे ज़्यादा की वॉल्यूम चाहिए, ऐसा नहीं होता है। अगर 915 की कैंडल से कम भी वॉल्यूम है और अगली 920 की कैंडल की वॉल्यूम इतनी फॉर्म हो रही है और 925 की कैंडल ने अगर 920 की कैंडल की वॉल्यूम को ब्रेक कर दिया तो ये हमारे लिए वॉल्यूम ब्रेकआउट हो गया। समझ में आ रहा है वॉल्यूम ब्रेकआउट का मतलब क्या होता है? हमारी बनी है लाइक ये 3000 वॉल्यूम इसके अंदर आई थी 920 में और 925 को आगे 3500, ये वॉल्यूम ब्रेकआउट। वॉल्यूम ब्रेकआउट का ये मतलब नहीं, क्योंकि इस पर बहुत लोग कंफ्यूज होते हैं। इस चीज़ को हमने देखा है कि एक दो कमेंट भी आए हैं इसमें कंफ्यूज हो गए कि वॉल्यूम ब्रेकआउट तो हुआ ही नहीं। वॉल्यूम ब्रेकआउट का मतलब ये कि अपनी लास्ट बनी हुई वॉल्यूम बार से ज़्यादा वॉल्यूम जिस भी कैंडल में आ जाएगी वहाँ हम ब्रेकआउट कंसिडर कर लेते हैं। तो यहाँ पर वॉल्यूम का ब्रेकआउट हो गया। अब यहाँ पर देखिए जैसे इस कैंडल की वॉल्यूम कम है और अगली कैंडल में ज़्यादा हो गई तो ये वॉल्यूम का ब्रेकआउट हो गया, यहाँ पर वॉल्यूम का ब्रेकआउट हो गया। सो इस तरह से वॉल्यूम का ब्रेकआउट हम देखते हैं। यहाँ पर क्या हुआ, कुल मिलाकर के वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो, होने चाहिए, ये अपने सिस्टम को और मजबूत कर देता है। अगर वॉल्यूम के ब्रेकआउट नहीं होते तो भी प्रॉब्लम नहीं है, हम इसे मानेंगे और इसको हम ट्रेड करते हैं। जनरली आप देखोगे कि इस सिस्टम के अंदर आपको वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट दिख ही जाएंगे और अगर ऐसा होता है ना तो आपका सिस्टम बहुत ज़्यादा मजबूत हो जाता है, क्योंकि यहाँ पर एक रेंज के अंदर काफ़ी ज़्यादा पावर एक तरह से जनरेट होती है। एयर होता है ना, बलून में एयर भरी है, एयर भरी हुई, एक टाइम आएगा कि बलून आपका ब्लास्ट हो। सो ये एक रेंज है, इसके अंदर वॉल्यूम्स आ रही हैं बट प्राइस अपनी रेंज को ब्रेक नहीं कर पा रहा है। यहाँ से वॉल्यूम के ब्रेकआउट हो रहे हैं, फिर से वॉल्यूम के ब्रेकआउट हो गए, अगेन वॉल्यूम के ब्रेकआउट में है, बट प्राइस अपनी रेंज को नहीं ब्रेक कर रहा है। जैसे ब्रेक होगा ना आप यहाँ से ट्रेड एग्जिट। तो यही ओवरऑल सिस्टम है, बहुत सिंपल सा सिस्टम है। और ये वाली जो हमारी कैंडल बनती है ये मास्टर कैंडल है, ये फर्स्ट वाली जो कैंडल है ये मास्टर कैंडल बनती है। ये तो हो गया सिस्टम। अब इसके अंदर हम लोग एंट्री कैसे करेंगे? जैसे ही प्राइस हमारी रेंज के ऊपर क्लोजिंग देगा, जैसे ही क्लोजिंग देगा हम यहाँ से अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं। एक कैंडल जैसे ब्रेकआउट हो जाएगी इस जगह पर हम लोग अपना ट्रेड कर देते हैं। दो तरीके होते हैं ट्रेड करने के, या तो प्राइस वापस से नीचे की तरफ आए, रिट्रेसमेंट पर हम लोग एंट्री ले लें, या फिर इसके अंदर एक एग्रेसिव एंट्री हम लोग फाइल करते हैं और एक एग्रेसिव एंट्री लेते हैं। एग्रेसिव एंट्री जहां तक हो थोड़ा सा बचने की कोशिश कीजिएगा, प्राइस अगर नीचे की दिशा में आता है, रिट्रेसमेंट दिखाता है, तभी हम लोग ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे। उस वक्त का जो लेटेस्ट स्विंग होगा वो हमारा स्टॉप लॉस बनता है। और मन में ये बात क्लियर रखना कि दिस इज स्कैल्पिंग, हम इसमें बहुत बड़े टारगेट के लिए नहीं जाएंगे, छोटा सा बट श्योर टारगेट होता है हमारा। श्योर का मतलब अब ये भी नहीं कि आप आंख बंद करके और बिल्कुल ब्लाइंडली कूद पड़ो कि अरे मिल तो जाएगा, चलो ठीक है जितनी मर्जी क्वांटिटी मार देते हैं। अगर आपकी पॉकेट 500 रुपीज़ का रिस्क अलाउ कर रहे तो फिर आप 550 का रिस्क नहीं करोगे।
हो सकता है आपके लिए वो फाइव हंड्रेड रुपीज़ हो, मेरे लिए वो थ्री थाउजेंड रुपीज़ हो, मेरे लिए थ्री थाउजेंड तो हो सकता है किसी के लिए थर्टीन थाउजेंड का रिस्क हो कि वो एक ट्रेड में थर्टीन थाउजेंड रुपीज़ का रिस्क बेयर कर सकता है, तो वो करेगा। तो वो तेरह हज़ार को फिर चौदह हज़ार या पंद्रह हज़ार नहीं करेगा। हो सकता है किसी के लिए अगर तेरह हज़ार हो तो किसी के लिए वो तीस रुपये ही हो। सभी लोग अपने रिस्क और मनी को मैनेज करते हुए ही काम करेंगे। अगर आपकी पॉकेट तीस रुपये का रिस्क अलाउ करे तो फिर आप उसको फोर्टी नहीं करोगे। तीस रुपये के स्टॉप लॉस के साथ में आप यहाँ पर ट्रेड एग्जीक्यूट करते हो। इतनी चीज़ याद रखनी, चाहे जितना भी कोई बोल रहा हो कि मेरा सिस्टम बहुत अच्छा है, ये कर लीजिए वो कर लीजिए, एंट्री ले लो तो प्रॉफिट हो ही जाएगा, रिस्क मैनेजमेंट को छोड़ करके, ये रूल है, स्टॉक मार्केट का रूल है, ये अपनी मार्केट का रूल है, कभी चेंज नहीं होता। अगर आपने मनी मैनेजमेंट को रूल को ब्रेक करके किसी अदर रूल को फॉलो करने की कोशिश की, सारा का सारा पैसा आपका डूब जाएगा। आप कुछ दिन के बाद मार्केट छोड़ दो। मनी मैनेजमेंट, रिस्क मैनेजमेंट हमेशा टॉप पर रहेंगे, उसके बाद में ही कुछ आएगा। चाहे जितनी भी अच्छी स्ट्रेटजी हो, चाहे जितना भी अच्छा बैंक निफ्टी मार दो, आप एमसीएक्स मार दो, आप क्रिप्टो कर दो, चाहे स्टॉक मार्केट में स्टॉक ट्रेडिंग कर दो, कुछ भी कर दो आप, चाहे जितनी अच्छी बैंक निफ्टी, वो सब जो ट्रेडिशन आजकल का जो बहुत ज़्यादा चल रहा है कि bank Nifty, bank Nifty, bank Nifty, bank Nifty, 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 वो जितना लॉस कर रहे हैं वो हमें मालूम है। जब फ़ोन कॉल आता है तो सबसे पहले ये होता है कि हम इतना लॉस कर चुके हैं सर, ये प्रॉब्लम है। अब जिसको देखो वो वही पढ़ा रहा है, वही सेगमेंट पढ़ा रहा है, वही सब कुछ रीडिंग हो रही है। चाहे जितना अच्छा आपको बैंक निफ्टी का सिस्टम मिल जाए, चाहे जितना अच्छा आपको निफ्टी का सिस्टम मिल जाए, सबसे ऊपर रिस्क और मनी मैनेजमेंट को रखोगे। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। देखिए यहाँ पर एंट्री और टारगेट, अब देखिए क्या होता है। स्टॉक वैल्यू का 0.5% ये हमारा टारगेट। 0.5% का मतलब कि अगर हंड्रेड रुपीज़ का हमारा कोई स्टॉक है तो हंड्रेड रुपीज़ का वन परसेंट कितना हो जाएगा, एक रुपये, और एक का आप हाफ कर दो तो वो बनेगा आपका पचास पैसा। पचास पैसे आपका टारगेट। हंड्रेड रुपीज़ का अगर स्टॉक है तो पचास पैसे आप टारगेट लेकर, थाउजेंड रुपीज़ का आपको कोई स्टॉक है तो थाउजेंड रुपीज़ का वन परसेंट कितना होगा, दस रुपये। दस का हाफ कर दो पाँच रुपये, मतलब एक हज़ार के स्टॉक में आप पाँच रुपये का अपना टारगेट लेकर के चलोगे। एंट्री हमने यहाँ पर बता ही दी है, और स्टॉप लॉस उस वक्त का जो स्विंग लगा हुआ वहाँ पर हम लोग अपना स्टॉप लॉस लगाएंगे। या फिर एक दूसरा सिस्टम काफ़ी बार हम आपको बता चुके हैं, एंट्री लेने, एंट्री लेते समय जो भी आपको आपकी मदर कैंडल फॉर्म होते हुए दिखाई पड़ेगी, उस मदर कैंडल के लो पर आप अपना स्टॉप लॉस लगा देते हैं। सिंपल सा सिस्टम है, किसी भी स्टॉक में आप लगा दो। कोशिश करना निफ्टी फिफ्टी को निफ्टी फ्यूचर के स्टॉक्स दो, क्योंकि बहुत सारे अब आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल लाइफ, तो उस पर आपको वॉल्यूम ज़्यादा दिखेगी नहीं, और किसी भी कैंडल में कितनी भी वॉल्यूम आ जाएगी। पाँच फाइव मिनट के टाइम फ्रेम में प्राइस अपना गैप अप गैप डाउन कर देगा, जीरो पॉइंट वन जीरो या जीरो पॉइंट फाइव परसेंट के गैप अप और गैप डाउन कर देंगे। अब चार्ट के ऊपर चलेंगे और वहाँ पर एक दो एग्जांपल लेने की कोशिश करते हैं हम लोग। बर्जर पेंट से शुरुआत करेंगे, क्योंकि लास्ट वीक हमने ये स्टॉक आपको ट्रेड करने के लिए दिया था फ्राइडे के सेशन में। बर्जर पेंट है, अब यहाँ पर सारी मार्किंग हम लोग रिमूव कर देंगे। जस्ट नाइन फिफ्टीन की कैंडल हम लोग देख रहे हैं, नाइन फिफ्टीन, नाइन फिफ्टीन, नाइन फिफ्टीन की कैंडल का हम हाई मार्क कर रहे हैं और इसका लो पॉइंट मार्क कर लिया।
नाइन फिफ्टीन की रेंज के अंदर में कुछ कैंडल्स देखनी, लाइक चार से ज़्यादा कैंडल्स होनी चाहिए। अब चार से ज़्यादा कैंडल आप यहाँ पर देख रहे होगे, one two three four five six seven, seven candles form हुई हैं। ये तो हो गया प्राइस। नाइन फिफ्टीन की कैंडल के अंदर आपका पांच कैंडल्स बन गई। अब वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट क्या यहाँ पर हुए हैं, तो देखिए वॉल्यूम्स लगातार नीचे की दिशा में गिर रही हैं यहाँ पर, और इस जगह पर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो गए। अपनी लास्ट कैंडल से ज़्यादा यहाँ पर देखिए वॉल्यूम्स आने स्टार्ट हो गए। फिर से देखिए इस वाली कैंडल में वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो गए। ये होता है वॉल्यूम का ब्रेकआउट। देखिए यहाँ पर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हुए, यहाँ पर वॉल्यूम के ब्रेकआउट हुए, इस जगह पर वॉल्यूम के ब्रेकआउट हुए, यहाँ पर वॉल्यूम के ब्रेकआउट हुए। अगेन देखिए प्राइस नीचे की तरफ गिर रहा है, फिर यहाँ पर देखिए वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हुए। ये एग्जैक्ट रेजिस्टेंस एरिया है। ट्रेंड चेंज हो जाता है इस तरह की वॉल्यूम से। अगर आपके प्री डिफाइंड सपोर्ट या रेजिस्टेंस के पास में अचानक से आप देख रहे हो कि ज़्यादा वॉल्यूम आ गई और प्राइस अप में जाने की बजाय अगर सपोर्ट ब्रेक करने लगता है तो यहाँ से ट्रेंड रिवर्स हो जाता है। ये जो भी बातें हम बोल रहे ना, हो सकता है आप लोगों में से कुछ लोग समझ ना पाते हो, और काफ़ी काफ़ी वीडियोस में हम कई बार ये इस बात को रिपीट भी कर चुके हैं। अब जो टर्म अभी हमने यूज़ किया कि आपके प्री डिफाइंड रेजिस्टेंस एरिया के पास में वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट अगर ज़्यादा हो जा रहे हैं तो प्राइस वहाँ से रिटर्न हो जाएगा, हो सकता है वहाँ से ट्रेंड चेंज हो जाए। तो हो सकता है हमारी इस, ये छोटी सी बात कुछ लोग ना समझ पाएँ, इसलिए क्योंकि हो सकता है उनके पास ज़्यादा एक्सपीरियंस ना हो। हम ये जूम करके चलते हैं कि आप लोगों को फिर भी जितना होता है ईजी बना करके समझाने की कोशिश करते हैं, लेकिन कुछ चीज़ें हैं हम इतना भी बेसिक से नहीं जाते कि फिर हम आपको एक एक कैंडल के बारे में बताएं। Symmetrical triangle, descending triangle, flag pattern, cup and handle, ये सब ना हमें इनके ऊपर बिलीव है, ना हम ये सब ट्रेड करते हैं, ना ही हम आपको कैंडल्स के बारे में बताएं कि ये पिन बार है, ये ग्रेव स्टोन डोजी, तो ये सब तो हम बताएंगे नहीं। आपको खुद समझना होगा। रेजिस्टेंस हम बोले तो रेजिस्टेंस क्या हो सकता है, प्राइस अगर एक जगह से मूव होकर के वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो रहे हैं, प्राइस वहाँ से टर्न हो रहा है नीचे की तरफ, उसका डायरेक्शन चेंज हो रहा है, तो ये आपको खुद समझना पड़ेगा। अब ये छोटी छोटी बातें हम समझाने के लिए नहीं चाहेंगे, तो ये सब बहुत बेसिक सा होगा। अगर ये सारी चीज़ें आपको नहीं मालूम है तो फिर अब वीडियो आपको समझ में आएगा नहीं। और उतना बेसिक से आप देख रहे होगे कि जितने भी वीडियोज़ हम अपलोड करते हैं इतना बेसिक से होता भी नहीं, ना ही क्लास में हम कुछ इतना बेसिक से शुरू करते हैं। वहाँ पर भी एक स्टेप आगे ले जा करके ना हम कैंडलस्टिक पढ़ाएंगे, ना हम आपको वहाँ पर बहुत सारे प्राइस के पैटर्न्स पढ़ाएंगे, ये सब कुछ नहीं। कुछ अपना फिक्स सिस्टम है, उसी सिस्टम को अप्लाई करना, उसी से ट्रेड एग्जीक्यूट करना, उसी से जो प्रॉफिट होगा प्रॉफिट, लॉस होगा लॉस, लेकर के चुपचाप मार्केट से बाहर। तो इतना एज्यूम करके आप लोग चलिएगा। एक रेंज बनी और यहाँ से प्राइस में ब्रेकआउट आ गया। अब सेम जगह से हम लोगों को ट्रेड एग्जीक्यूट करना है क्योंकि प्राइस इस दिशा के बाहर है। स्टॉप लॉस लगाना है जस्ट यहाँ की जो हमारी मास्टर मदर कैंडल फॉर्म हुई है इस जगह पर हम लोग अपना स्टॉप लॉस लगाते हैं। अगर स्टॉप लॉस इस जगह पर लगाना है, विदाउट स्टॉप लॉस तो काम नहीं करेंगे, स्टॉप लॉस लगाना है तो उस वक्त का जो लेटेस्ट स्विंग होगा तो वहाँ पर स्टॉप लॉस लगाओगे। अदरवाइज अगर कोई मदर कैंडल आपको फॉर्म होते हुए नजर आ रही है तो उसके रेंज के नीचे स्टॉप लॉस लगा दोगे। और यहाँ पर स्टॉक वैल्यू का जस्ट ज़ीरो पॉइंट फाइव ज़ीरो परसेंट, यहाँ पर क्या है ज़ीरो पॉइंट फाइव। Telegram channel अगर आप देखोगे तो सेम इस जगह पर हमने लिख दिया था कि प्राइस अब यहाँ से रेजिस्टेंस फेस करेगा, कर सकता है नहीं करेगा। बर्जर पेंट को अब अगर ये बताएंगे तो फिर बर्जर पेंट को पूरा एनालिसिस करके आपको दिखाना पड़ेगा। अब दूसरा स्टॉक देखते हैं मास्टर कैंडल के अकॉर्डिंग। अब इसको देखें, जैसे अपोलो हॉस्पिटल है, अपोलो हॉस्पिटल का हम लोग क्या करते हैं ना, हाई मार्क कर लेते हैं, हाई या फिर लो भी मार्क कर लीजिए। प्राइस नीचे तो गया नहीं तो लो मार्क करने का कोई सेंस बनता नहीं है। ये सब लाइव मार्केट में करिएगा। देखिए ऑफ मार्केट में, क्योंकि फ्राइडे को तो सब कुछ ऑन मार्केट था, मार्केट रनिंग थी, तो उसी में हमने स्टॉक दिया था। कोई भी काम ऑफ मार्केट करने में मज़ा नहीं आता, मार्केट जब चल रही होती है ना तो ज़्यादा अच्छा लगता है। लेकिन क्योंकि आज संडे का दिन है, वीडियो रिकॉर्ड करना, तो फिर तो ऑफ मार्केट ही रिकॉर्ड करना पड़ेगा। लेकिन इसकी प्रैक्टिस जो करिएगा, जो मेन बात है, इसको प्रैक्टिस जो करिएगा ना उसको रनिंग मार्केट में करिएगा, तभी ज़्यादा समझ में आएगा। ऑफ मार्केट में पीपीटी वगैरह में और चार्ट को लेकर के ऊपर नीचे वो लाइन बना करके समझाने, वो उस वक्त तो बड़ा अच्छा लगता है, लेकिन फिर आप जब लाइव मार्केट में काम करने जाओगे ना तो समझ में कुछ नहीं आएगा, लगेगा टाइम वेस्ट। अब यहाँ पर देखिए नाइन फिफ्टीन की कैंडल बन गई, अब एक दो तीन चार, चार से ज़्यादा पाँच कैंडल पूरी पूरी फॉर्म हो गई। यहाँ पर देखिए क्लोजिंग, क्या वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हुए हैं? अभी हमने बोला था ना आपको कि वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट जनरली आपको दिख जाएंगे। यहाँ पर देखिए वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट, यहाँ पर वॉल्यूम के ब्रेकआउट है ना, और फिर से प्राइस देखिए बाहर, एक रेंज के अंदर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो रहे हैं, प्राइस हमारे एक रेंज में रुका हुआ है, फंसा हुआ है। स्टॉप लॉस क्या लगाएंगे, जो भी आपका स्विंग होगा या फिर ट्रेड एग्जीक्यूट करने से पहले की जो मदर कैंडल होगी वहाँ पर हम लोग अपना स्टॉप लॉस लगा देंगे, या फिर जैसे ये रेड कैंडल है ना, ये स्विंग बन रहा है, यहाँ पर अपना स्टॉप लॉस लगा देंगे। टारगेट क्या रहेगा, सिंपली जी, ये तो काफ़ी ऊपर गया उस दिन, फिलहाल इससे हमें मतलब नहीं, हम यहाँ से ज़ीरो पॉइंट फाइव परसेंट का अपना टारगेट रखेंगे और निकल जाएंगे, है ना। मार्केट चल जाने के बाद तो फिर तो वहाँ तक चला गया और नीचे तक गिर गया, ये सब कोई, कोई मतलब कोई सेंस नहीं बनता ना। हमें नहीं मालूम कि प्राइस इतना ऊपर चला जाएगा। ज़ीरो पॉइंट फाइव परसेंट का टारगेट इसमें लेंगे, ज़ीरो पॉइंट फाइव परसेंट का स्टॉक वैल्यू का ज़ीरो पॉइंट फाइव परसेंट टारगेट और लेकर के चुपचाप बाहर। अब ये देखिए अंबुजा सीमेंट है, अंबुजा सीमेंट में नाइन फिफ्टीन ये वाली कैंडल है। यहाँ पर देखिए काफ़ी अच्छा एग्जाम्पल है ये, एक ये ग्रीन कैंडल पॉजिटिव कैंडल, इसके बाद में दो रेड कैंडल, ये फॉर्मेशंस पूरी बन रही हैं। और यहाँ पर देखिए वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट भी आपको दिख रहे हैं रेंज के बाहर। अब यहाँ से आप अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कीजिए, सिंपली वही है। स्टॉप लॉस क्या रहेगा, जो आपका स्विंग है वहाँ पर अपना स्टॉप लॉस लगा दोगे और चुपचाप स्टॉक वैल्यू का ज़ीरो पॉइंट फाइव परसेंट निकालिए और मार्केट से बाहर हो जाइए। तो काफ़ी चला है ज़ीरो पॉइंट फाइव परसेंट सिर्फ। आगे के जितने भी स्टॉक्स हुए, तीन स्टॉक्स के ऊपर हमने आपको एग्जांपल दिया, आप जितने भी स्टॉक देखोगे आपको समझ में आ जाएगा। एक क्वेश्चन यहाँ पर उठेगा कि अगर स्टॉप लॉस छोटा है, और सॉरी स्टॉप लॉस अगर बड़ा है तो क्या ट्रेड एग्जीक्यूट करें, क्योंकि हमें ये तो मालूम है कि हम लोग यहाँ पर स्कैल्पिंग कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा देर तक तो वेट करना नहीं है। अगर स्टॉप लॉस आपका ज़्यादा बड़ा आएगा तो उस केस में आपको पर्टिकुलर ट्रेड को अवॉइड करना पड़ेगा, छोड़ देना पड़ेगा उसको। किसी ऐसे ट्रेड की तरफ आपको टर्न होना होगा जहाँ पर स्टॉप लॉस छोटा है, क्योंकि हमें पहले से मालूम है कि ज़ीरो पॉइंट फाइव ज़ीरो परसेंट का ही यहाँ पर हमें टारगेट लेना है। तो अब एक परसेंट का आपका स्टॉप लॉस आ रहा है, ज़ीरो पॉइंट फाइव परसेंट का टारगेट, ये ट्रेड एग्जीक्यूट करना हो तो बेवकूफ़ी होगी ना। अब एक एग्जांपल और लेंगे, तीन हुए हैं, चार कर लेते हैं।
चार में तो साइड भी हो गया, एप्पल है, आरती इंडस्ट्रीज़, आरती में क्या हुआ है, ये नाइन फिफ्टीन की होगी कैंडल, नाइन ट्वेंटी फाइव नहीं, यहाँ पर देखिए क्या हुआ है, देखिए ये, ये वॉइड हो जाएगा। ये नाइन फिफ्टीन की कैंडल है, मॉर्निंग में ही अप साइड की तरफ निकल के प्राइस फिर से नीचे, फिर वो अप डाउन कर रहा है, नहीं हम इसको कंसिडर ही नहीं करेंगे। ए बी कैपिटल है, ये भी कंसिडर नहीं करेंगे। देखिए ये ग्रीन कैंडल बन गई और बाद में देखिए प्राइस फिर हमारा सीधे नीचे ही निकला है, दो ही कैंडल में नीचे निकला है। हालांकि प्राइस गया तो है नीचे, लेकिन हम इसको ट्रेड नहीं करेंगे, ये अपने रूल्स के अकॉर्डिंग नहीं है। बजाज फिनांस है, बजाज फिनांस में नाइन फिफ्टीन की कैंडल फॉर्म हो गई, हम इसका हाई मार्क कर ले रहे हैं, लेकिन देखिए ये भी इनवैलिड हो गया, प्राइस ने नाइन फिफ्टीन के नीचे के सारे ऑर्डर्स ले लिए हैं। अब ये देखिए H D F C bank है, H D F C bank तो करीब चार परसेंट से ज़्यादा कि इसने गैप डाउन दिखा दिया था। जब इतना ज़्यादा प्राइस गैप डाउन या गैप अप हो जाता है ना, उसको ट्रेड नहीं करेंगे। इसके एक दिन पीछे अगर देखिए आप H D F C bank nine, ये चार तारीख, ओके, यहाँ पर देखिए nine fifteen candle, just nine fifteen low and high, जिधर भी ब्रेक होगा ट्रेड एग्जीक्यूट हो जाएगा। वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हम लोग देख लेंगे कि क्या प्राइस ने वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट किए हैं या नहीं, तो सिंपली आपको दिख रहा होगा। यहाँ पर देखिए वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट, प्राइस जैसे ही रेंज को ऊपर की तरफ तोड़ेगा सीधे सीधे हम लोग यहाँ पर एंट्री ले लेते हैं। जीरो पॉइंट फाइव परसेंट का टारगेट लेकर के चुपचाप बाहर। ब्लाइंडली जा करके कल जैसे मार्केट स्टार्ट हो अप्लाई नहीं कर देना है। कुछ स्टॉक्स को अपने रडार में रखो, कौन सा स्टॉक है जो कि नाइन फिफ्टीन की रेंज को ब्रेक नहीं कर पा रहा और वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो रहे हैं, इसे आपको मैन्युअली देखना पड़ेगा। काफ़ी मेहनत का काम है, ऐसा नहीं है कि बस गए और ट्रेड करके चुपचाप पैसा बना करके बाहर आ गए। पैसा बनाने जा रहे हैं इतना आसान नहीं है, तो उतना पेशेंस उतना इंटेलिजेंस लेकर के चलिएगा। बहुत ज़्यादा समझदारी दिखाने की ज़रूरत नहीं, लेकिन जितना, जितनी डिमांड करती है मार्केट उतनी समझदारी होनी भी चाहिए। ऐसा ही नहीं कि बिल्कुल हम बेवकूफ़ बन करके बैठे हुए हैं और मार्केट किसी को भी पैसा नहीं दे देती है। कुछ आपके अंदर स्पेसिफिक है, कुछ टैलेंट है अगर, तभी मार्केट आपको पैसा देगी, अदरवाइज़ कितने ही आए और चले गए। तो कुछ थोड़ी बहुत समझदारी लेकर के बैठिएगा। क्लियर? चलिए आज के वीडियो हम लोग यहीं पर क्लोज करते हैं, ख़त्म करते हैं। आप हम लोग मिलेंगे अपने नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में। कोई भी स्टॉक होगा जो ट्रेड करने के लिए सही होगा उसको अपने पब्लिक TELEGRAM CHANNEL पर हम पोस्ट करेंगे, आप लोग ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो। So thanks, good bye and we will meet again.